दोस्तों, लगातार जिस तरीके से अमेरिका को लेके खबर आ रहा है मतलब जिस तरीके से अमेरिका भारत के साथ दोस्ती का बात तो कर रहा है, लेकिन दोस्ती निभा नहीं रहा है, उसे देखने के बाद अमेरिका के ऊपर अवश्य शक पैदा होता है। एग्ज़ाम्पल के रूप में नेटो का दर्जा देने के कहने के बावजूद अमेरिका के द्वारा भारत को उस तरीके से हथियार नहीं दिया जा रहा है, जिस तरीके से नेटो देशों को अमेरिका देता है। और दोस्तों, जेट इंजन का डील रहा तो वहाँ पे अमेरिका के तरफ़ से फ़िलहाल मौके को तलाशा जा रहा है कि कैसे भारत को मजबूर किया जाए और अपने शर्तों के मुताबिक जेट इंजनों का सप्लाई किया जाए। और दोस्तों, लगभग हर एक डिफेंस डील में अमेरिका के साथ ऐसे कोई ना कोई मुद्दा है जिसमें अमेरिका भारत को किसी न किसी तरीके से फंसाना चाहता है और शर्तों को अपने पक्ष में रखना चाहता है। और दोस्तों, ऐसे घटनाओं के बाद अब अमेरिका के ऊपर जहाँ पे शक बढ़ रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ इस दरमियान बताया जा रहा है कि भारत शायद अमेरिका से और अतिरिक्त मात्रा में mh sixty R Romeo जैसे एंटी सबमरीन वॉरफेयर हेलीकॉप्टरों को परचेज कर सकता है। और सवाल यह है कि ऐसे सिचुएशन में भी क्या भारत को अमेरिका के ऊपर इतना भरोसा करना सही होगा? दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि साल 2020 में जब अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप भारत के दौरे पे आए थे, तब इंडिया और अमेरिका के बीच में 24 M S sixty R Romeo helicopter और 6 अपाचे हेलीकॉप्टरों को लेके समझौता हुआ था। रिपोर्ट के मुताबिक इन समझौते के अंतर्गत अमेरिका के द्वारा भारत के लिए हेलीकॉप्टरों को निर्माण करना शुरू कर दिया गया है और भारत को हेलीकॉप्टर मिलना भी शुरू हो चुका है। और इन सभी चौबीस हेलीकॉप्टरों को अमेरिकी कंपनी लॉकहीड मार्टिन की तरफ़ से भारत को साल 2025 तक डिलीवर कर दिया जाएगा। और भारत अपने आवश्यकताओं को देखते हुए और इंडियन ओशन के अंदर चाइना के बढ़ते हुए एक्टिविटी और चाइनीज़ नेवी के सबमरीनों के प्रेजेंस को देखते हुए शायद 24 से भी अतिरिक्त मात्रा में हेलीकॉप्टर अमेरिका से परचेस करे। अब दोस्तों एग्जैक्टली कितने संख्या में अतिरिक्त हेलीकॉप्टरों को परचेस किया जाएगा इसके बारे में तो ऐसा कोई जानकारी नहीं है, लेकिन कुछ जगहों में बताया जा रहा है कि ये संख्या पहले के मुकाबले में काफ़ी कम होगा और शायद ये सिंगल डिजिट में हो मतलब 10 से कम में हो। पर ये हेलीकॉप्टर असल में भारत की तरफ़ से किस पर्पोज में खरीदा जा रहा है, ये अब साफ़ हो चुका है और दोस्तों ये है चाइनीज़ थ्रेट। रिपोर्ट के मुताबिक चाइना लगातार अपने जहाजों को इंडियन ओशन के अंदर भेज रहा है और लगातार इंडिया के ऊपर निगरानी रखने के लिए अपने सबमरीनों को भी भेज रहा है। ऐसे में एंटी सबमरीन वॉरफेयर कैपेबिलिटी को अगर मज़बूत नहीं किया जाता है तो ये भारत के लिए आने वाले समय में मुश्किलों का कारण बन सकता है। और दोस्तों, शायद इसी कारण के वजह से भारत के द्वारा स्मार्ट मिसाइल मतलब टॉर्पेडो और मिसाइलों के कॉम्बिनेशन को बनाया गया है और अब लॉन्ग रेंज के ऐसे स्मार्ट रॉकेटों को भी बनाया जा रहा है जो संपूर्ण रूप से एंटी सबमरीन वॉरफेयर के लिए ही होगा। अब दोस्तों, इन हेलीकॉप्टरों को असल में इंडियन नेवी के द्वारा अपने फ्रंटलाइन जहाजों में तैनात करने के लिए ही खरीदा जा रहा है, जबकि दूसरी तरफ़ अगर देखा जाए तो इन हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल करके ही 1980 के दशक में खरीदा हुआ पुराने हो चुके Sea King anti submarine warfare हेलीकॉप्टरों को भी इंडियन नेवी के बेड़े से रिटायर्ड किया जाएगा। हालाँकि दोस्तों, इंडिया अपने खुद के बलबूते पे भी ऐसे हेलीकॉप्टरों को बना रहा है और इंडिया के जो एयरफोर्स और आर्मी के लिए I M R मतलब इंडियन मल्टी रोल हेलीकॉप्टर के प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाया जा रहा है, उसका एक डेक बेस वेरिएंट मतलब deck base multi role helicopter भी होगा, जो तेरह टन के एक ऐसा हेलीकॉप्टर होगा जिसका टोटल तीन वेरिएंट होगा। अब दोस्तों इन तीन वेरिएंटों में एक वेरिएंट एंटी सबमरीन वॉरफेयर का भी होगा, पर इन हेलीकॉप्टरों को इंडियन नेवी के बेड़े में शामिल करवाने के लिए थोड़ा इंतजार अभी भी है। रिपोर्ट के मुताबिक साल 2030 तक ही ये हेलीकॉप्टर बन के तैयार हो सकता है और इतने लंबे समय तक इंडियन नेवी के लिए एंटी सबमरीन वॉरफेयर कैपेबिलिटी को मजबूत करने को लेकर इंतजार करना भी सही नहीं होगा। अब दोस्तों एंटी सबमरीन वॉरफेयर कैपेबिलिटी को मजबूत करना फिलहाल अति आवश्यक बन गया है और शायद इसी कारण भारत के द्वारा मजबूरन अमेरिका के ऊपर ही भरोसा करना पड़ रहा है। हालांकि दोस्तों Bharat anti submarine warfare capability में आने वाले कुछ सालों के अंदर संपूर्ण रूप से इंडिपेंडेंट हो जाएगा, जिसके बाद अमेरिका से और ऐसे हेलीकॉप्टर या ऐसे एयरक्राफ्टों की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। फिलहाल इंडियन नेवी के सबसे ताकतवर एंटी सबमरीन वॉरफेयर कैपेबिलिटी वाले एयरक्राफ्ट को देखा जाए तो ये P eight I maritime surveillance aircraft है और ऐसे करीबन बारह एयरक्राफ्ट इंडियन नेवी में है, जबकि बताया जा रहा है कि शायद और अतिरिक्त ऐसा छह एयरक्राफ्ट इंडियन नेवी के द्वारा अमेरिका से परचेस किया जाए। हालांकि इंडिया अपने बलबूते पे भी ऐसे एयरक्राफ्ट बनाने जा रहा है और यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूं, और शायद ये सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों के बेस पे ही हो। दोस्तों इंडिया के पास फिलहाल ऐसे एंटी सबमरीन वॉरफेयर एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टरों को बनाने को लेकर कई तरीके के टेक्नोलॉजी मौजूद है, जिनमें लॉन्ग रेंज के हथियारों से शुरू करके लॉन्ग रेंज के सोनार और रेडार जैसे इक्विपमेंट तो है ही, साथ में दुश्मन के सबमरीनों को ढूंढ निकालने के लिए इक्विपमेंट भी है। पर नहीं है तो केवल मात्र हेलीकॉप्टर और एयरक्राफ्ट जैसे प्लेटफॉर्म जिसे फिलहाल डेवलप किया जा रहा है। और दोस्तों हेलीकॉप्टरों के मामले में भारत सफलता पहले ही हासिल कर चुका है, जिसके कारण एज ए मीडियम क्लास के हेलीकॉप्टरों को बनाना भारत के लिए मुश्किल नहीं होगा। लेकिन एयरक्राफ्टों के मामले में अब तक भारत ऐसे एयरक्राफ्टों को नहीं बना पाया, जिसके कारण शायद भारत के द्वारा किसी अन्य प्लेटफॉर्म को ही एंटी सबमरीन वॉरफेयर एयरक्राफ्टों में बदला जाए। अब दोस्तों खाली इंडियन नेवी को मजबूत करने के लिए अमेरिका और विदेशी हथियारों के ऊपर ही डिपेंडेंट भारत नहीं है, बल्कि हाल ही में naval science and technology laboratory के एक बयान में बताया गया है कि भारत में जो मिसाइल और टॉर्पेडो का इस्तेमाल हो रहा है उसमें से 95 percent defence research and development organisation के द्वारा ही बनाया जाता है। दोस्तों naval science and technology laboratory असल में डीआरडीओ का ही एक शाखा है जो कि नेवी के हथियारों के ऊपर काम करता है। और नेवल साइंस एंड टेक्नोलॉजी के director doctor Y Srinivasan Rao के तरफ से मंगलवार के दिन अपने एक बयान में बताया गया कि डीआरडीओ के तरफ से जिन मिसाइल और टॉर्पेडो का डेवलपमेंट किया जा रहा है वो 95 परसेंट इंडिजीनियस है, मतलब पचानबे परसेंट तक इन सिस्टमों में भारतीय कंपोनेंटों का इस्तेमाल किया जा रहा है। अब दोस्तों देखा जाए तो कुछ साल पहले भी defence research and development organisation के कई सारे डायरेक्टरों के तरफ से इन बातों का खुलासा करते हुए बताया गया था कि भारत आने वाले कुछ सालों के अंदर मिसाइलों के मामले में संपूर्ण रूप से आत्मनिर्भर हो जाएगा और भारत को किसी भी तरीके से मिसाइलों को अन्य देशों से खरीदने का आवश्यकता नहीं पड़ेगा। और दोस्तों फिलहाल के अगर कंडीशन देखा जाए तो भारत लगभग सभी तरीके के मिसाइलों का निर्माण करता है, चाहे वो क्रूज मिसाइल हो, सरफेस टू एयर मिसाइल हो, एयर टू एयर मिसाइल हो या फिर अलग अलग तरीके के अलग अलग प्लेटफॉर्मों से लॉन्च किए जाने वाले मिसाइल हो।
ब्रह्मोस के रूप में भारत के द्वारा दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन मिसाइल को बनाया गया, जबकि अग्नि सीरीज के अंतर्गत भारत मीडियम रेंज से शुरू करके इंटरकॉन्टिनेंटल रेंज तक बैलिस्टिक मिसाइलों का निर्माण कर चुका है। फिलहाल लॉन्ग रेंज के क्रूज मिसाइलों का डेवलपमेंट हो रहा है, जबकि अस्त्र के नाम पे भारत के द्वारा अलग अलग टाइप के एयर टू एयर मिसाइलों का डेवलपमेंट किया जा रहा है। भारत की तरफ से कई तरीके के आधुनिक एयर टू सरफेस मिसाइलों को भी बनाया गया है, जो भारत अपने खुद के एयरक्राफ्टों के द्वारा इस्तेमाल कर रहा है। अब दोस्तों इसके अलावा अगर देखा जाए तो एयर डिफेंस के क्षेत्र में भारत के द्वारा आकाश मिसाइल से शुरुआत किया गया और उसके बाद अब आकाश मिसाइल के अलग अलग वेरिएंट के साथ quick reaction surface to air missile, L R SAM और एम आर सैम जैसे मिसाइल तो है ही, साथ में अब बताया जा रहा है कि ई आर सैम और एक्स आर सैम के रूप में भारत की तरफ से एस फोर हंड्रेड सीरीज के मिसाइलों को बनाया जा रहा है। हाल ही में ही एडी टू मिसाइलों के सक्सेसफुल परीक्षण करके भारत की तरफ से यह भी जता दिया गया कि भारत अपने खुद के बलबूते पे बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस शील्ड बना सकता है और साल 2019 में एंटी सैटेलाइट मिसाइल का परीक्षण करके यह भी जताया जा चुका है कि एंटी सैटेलाइट की कैपेबिलिटी भी भारत के पास है। दोस्तों टॉर्पेडो को देखा जाए तो वरुणास्त्र नामक टॉर्पेडो का डेवलपमेंट करके भारत की तरफ से यह साफ किया गया है कि टॉर्पेडो के क्षेत्र में भारत अन्य देशों के ऊपर अब निर्भर नहीं है, जबकि हल्के वजन के टॉर्पेडो के रूप में शायाना टॉर्पेडो का डेवलपमेंट किया गया है, जो हेलीकॉप्टर से भी दागा जा सकता है और अन्य प्लेटफॉर्म जैसे कि एयरक्राफ्ट और जहाजों से भी दागा जा सकता है। और इसके अलावा कई तरीके की इनोवेटिव मिसाइलों को भी भारत की तरफ से बनाया गया है, जिनमें स्मार्ट जैसे मिसाइल मतलब supersonic missile assisted release of torpedo को भी बनाया जा चुका है। अब दोस्तों naval science and technology laboratory इसके अलावा भी कई तरीके के अलग अलग इनोवेटिव हथियारों के ऊपर काम कर रहा है, जो आने वाले समय में खाली इंडिया को आत्मनिर्भर नहीं बनाएगा, बल्कि इसके साथ साथ ऐसे हथियारों के टेक्नोलॉजी में इंडिया को दुनिया में सबसे आगे रखेगा। Naval science and technology laboratory की तरफ से कई तरीके के इनोवेटिव मटेरियल के ऊपर भी काम किया जा रहा है, जो कि आने वाले समय में भारत के वॉरशिप कंस्ट्रक्शन से शुरू करके सबमरीनों के कंस्ट्रक्शन में इस्तेमाल होगा, जबकि इसके अलावा सबमरीनों में इस्तेमाल होने वाले कई तरीके के इक्विपमेंट जैसे कि सोनार या फिर एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम जैसे इक्विपमेंटों के ऊपर भी naval science and technology laboratory के द्वारा काम किया जा रहा है। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो लिथियम आयन बैटरी को डेवलपमेंट को लेकर भी बताया जा रहा है कि naval science and technology laboratory ही काम करेगा। अब दोस्तों इससे एक तरीके से तो ये साफ हो चुका है कि भारत नेवी के कई सारे इक्विपमेंटों के मामले में फिलहाल आत्मनिर्भर है और इंडियन आर्म फोर्सेस के तीनों बेड़े मतलब आर्मी, नेवी और एयरफोर्स को देखा जाए तो तीनों में से खाली नेवी एक ऐसा बेड़ा है जो ज्यादातर इंडिजीनियस है। नेवी के बेड़े के लगभग सभी तरीके के जहाज इंडिया में बनता है या फिर इंडिया के द्वारा बनाया गया है और फिलहाल इंडिया नेवी के एयरक्राफ्ट कैरियर से शुरू करके न्यूक्लियर पावर बैलिस्टिक मिसाइल तक को अपने खुद के बलबूते पे बनाया है। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो और भी बड़े आकार के एयरक्राफ्ट कैरियर और न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन से शुरू करके कन्वेंशनल अटैक सबमरीनों के ऊपर भी काम करने का बात कहा जा रहा है। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो नेवी के जरूरतों को देखते हुए मेरीटाइम सर्वेलेंस एयरक्राफ्ट से शुरू करके एंटी सबमरीन वॉरफेयर एयरक्राफ्ट और हेलीकॉप्टरों के डेवलपमेंट के ऊपर भी काम किया जा रहा है।